Hi friends, welcome to GRS technical. लेकर मैं आ गया हूँ राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय नवरत्न Current Affairs. आज का पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय तकनीकी प्रौद्योगिकी अथवा टेक्नोलॉजी दिवस कब मना? तो 11 मई को मनाया गया। फियर ऑफ गॉड पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो बोम देवरा चंद्र वदन हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हरिशंकर वासुदेवन कौन थे? तो ये एक महान इतिहासकार थे और इंडिया इजराइल पर बहुत अच्छे अच्छे ये हिस्ट्री तैयार किए थे। किस देश ने मिशन सागर शुरू किया है? तो ये पांच देशों को हेल्प करने के लिए इंडियन नेवी ने मिशन सागर की शुरुआत करी है। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नरिंदर बत्रा। नरिंदर बत्रा अभी वर्तमान में हॉकी महासंघ के अंतर्राष्ट्रीय स्तर के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश सरकार ने कारखानों में काम की अवधि आठ घंटे से बढ़ाकर कितने घंटे कर दी है? तो फ्रेंड्स बारह घंटे कर दी है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। वर्तमान में राज्यपाल लालजी टंडन है और मुख्यमंत्री का पदभार शिवराज सिंह चौहान संभाल रहे हैं। कोविड कवच एलिजा टेस्ट किट विकसित किस संस्थान ने की है? कहाँ? तो एन आई वी पुणे ने की है। पुणे किस राज्य में पड़ता है? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे। नेक्स्ट प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीवीआई टिक कर लें। फेड कप हार्ट अवार्ड किस भारतीय खिलाड़ी ने पहली बार जीता है? तो saniya mirja जो हैं भारतीय मूल की टेनिस खिलाड़ी हैं और इन्होंने फेड कप हार्ट अवार्ड जीता है। नवरत्न का आखिरी प्रश्न, फीफा बास्केटबॉल वर्ल्ड कप किस वर्ष आयोजित किया जाएगा? तो ये 2023 में आयोजित किया जाएगा। पिछला फीफा फीबा बास्केटबॉल वर्ल्ड कप 2019 में, ध्यान रहे पिछला जो है वो 2019 में हुआ था, लेकिन अगला जो आने वाला दिन में तो 2023 में होगा। फीफा तो होता है फुटबॉल का, लेकिन फीबा जो है फीबा बास्केटबॉल वर्ल्ड कप कराता है फीबा। तो आज का सेशन कैसा लगा? अच्छा लगे तो शेयर करें, साथ ही साथ सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।